दोस्तों, हम सभी के मन में एक बार ज़रूर ये सवाल आया, क्या एंड्रॉयड टीवी में आप jio tv app install कर सकते हो या नहीं। तो आज के वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे आप jio tv app install कर सकते हो। तो वीडियो को मिस मत करना और स्टार्ट टू एंड जरूर देखना। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है और आप सक्सेसफुली jio tv install कर पाओगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही धमाकेदार होने वाला है वीडियो, तो स्टार्ट टू एंड जरूर देखना। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, उसी के साथ ही साथ सारे वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाइए। और नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हैं happy guide. So let's get started. तो दोस्तों, मेरे पास है vu premium Android series का ये पचास इंच का वेरिएंट और इसमें आप देख सकते हो app लिस्ट में कि यहाँ पे मैंने jio tv तो इंस्टॉल किया ही है और इसी के साथ ही साथ jio cinema भी इंस्टॉल किया है। और जो jio cinema app है वो आपको इसके play store में मिल जाता है, इसके लिए कोई भी टेंशन वाली बात नहीं और वो अच्छे से काम करता है। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ चाहिए तो कि jio cinema यहाँ पे ओपन कैसे होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरह से प्ले भी होता है। फिलहाल कॉपीराइट के इश्यू की वजह से मैं कुछ ज़्यादा प्ले नहीं करूंगा, लेकिन आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छी तरह से वर्क करता है और ये रिमोट के थ्रू आप अच्छे से एक्सेस कर पाओगे, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी। और अब यहाँ पे बात करें कि कैसे आप इस टीवी में jio tv app download कर पाओगे, कैसे इंस्टॉल कर पाओगे, तो उसका स्टेप बहुत ही सिंपल है। तो आप मेरे साथ ये वीडियो देखते देखते आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तभी भी आपके लिए बहुत ही कन्वीनियंट होगा। तो सबसे पहला स्टेप है आपको करना है कि डिस्क्रिप्शन में एक link दी है जिसको आप क्लिक करके डाउनलोड कर पाओगे jio tv app का A P K file. Step number two में क्या करना है कि आपको ये जो A P K file आपने डाउनलोड किया है आपके कंप्यूटर में या फिर आपके मोबाइल में, उसको पेन ड्राइव में कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आपके टीवी में आइए और पेन ड्राइव अटैच कीजिए और उसको ओपन करने की कोशिश कीजिए। मैं कोशिश क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जब आप पेन ड्राइव से ओपन करने जाओगे तो आपको जो एपी A P K file आपने कॉपी की है वो आपको इसमें नहीं दिखेगी। और अब बारी आती है स्टेप नंबर थ्री की। तो स्टेप नंबर थ्री में आपको करना क्या है कि एक आपको जाना है play store में इस टीवी के और उसमें जाके आपको एक फाइल मैनेजर app download करना है और उसको इंस्टॉल करना है। वो इंस्टॉल होने के बाद अगर आप पेन ड्राइव को ओपन करोगे तो अभी आप देख सकते हो कि वो A P K file वहाँ पे एग्जिस्ट करती है और वहाँ पे आसानी से व्यू कर सकते हो। तो इस समय आपको उस पर क्लिक करना है और उसको इंस्टॉल करना है। और दोस्तों अब हमारे अगले स्टेप पे बढ़ते हैं जो है हमारा स्टेप नंबर फोर। तो उस स्टेप में करना क्या है कि जब ये A P K file आप फाइल मैनेजर से ओपन करते हो तो उस समय आपको स्क्रीन पे पॉपअप दिया जाएगा कि भाई ये अननोन सोर्स एग्री करना है या नहीं। तो उस समय आपको एक्सेप्ट का चेक मार्क क्लिक करना है, या फिर अगर वो ऑप्शन नहीं आता तो आपको सेटिंग्स में जाके डिवाइस प्रेफरेंसेस, और डिवाइस प्रेफरेंसेस के अंदर एक ऑप्शन है सिक्योरिटी रिस्ट्रिक्शन का, तो उसमें आपको फाइल मैनेजर ये जो app है उसको अलाउ करना है। तो उस समय क्या होगा कि ये फाइल को, ये एपीके फाइल को आप अलाउ कर रहे हो ये इंस्टॉल करने के लिए इस टीवी में। अब यहाँ पे बात करें हमारे स्टेप नंबर फाइव के ऊपर, जो हमारा एक फाइनल स्टेप होगा। तो अब इस स्टेप में करना क्या है कि जैसे आप इसको अलाउ करते हो इस ऑप्शन को अननोन सोर्स वाला, उसके बाद आपको ऑप्शन आ जाता है इंस्टॉल करने का। इंस्टॉल कीजिए और आपका jio tv app हो गया धमाके से एकदम इंस्टॉल। तो यहाँ पे स्टेप होता है पांच स्टेप में पूरा हम लोग ने कवर कर लिया और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आपका jio tv app install हो जाएगा। अब आपको मैं लाइव एक डेमो दिखाता हूँ इस टीवी पे। जो भी लाइव चैनल्स होते हैं यहाँ पे आ चुके हैं और आप अच्छी तरह से देख सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे एक मेजर आती है कि इस app में आपको ये जो रिमोट दिया गया है वो एक्सेसिबल नहीं है। तो इस सिनारियो में मैंने क्या किया है कि यहाँ पे मेरे पास एक वायर्ड यूएसबी माउस है जिसको मैं एक्सेस,
और बड़े पैमाने पर तबाही मचाएगा कोरोना। अमेरिका में चौंतीस लाख के पार पहुंची कोरोना मरीजों की संख्या, एक लाख सैंतीस हजार से ज्यादा।
रुक भाई रुक, ये क्यों चालू हो गया। दोस्तों जैसा मैं कह रहा था कि jio tv app में या टीवी का जो रिमोट है वो अच्छे से काम नहीं करता, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम तो निकल के आती है। लेकिन इसका सोल्यूशन एक है कि यहाँ पे मेरे पास वायर्ड यूएसबी माउस है जिसको मैंने अटैच किया हुआ है और यहाँ से मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पे जैसा आप लोग ने देखा कि ये app अच्छी तरह से काम करता है, तो आपको एक डेमो भी दिखा देता हूँ, तो आप देख लीजिए।
भीड़ कोरोना को लेकर लापरवाह नजर आ रहे हैं लोग। रूस में सात लाख सत्ताईस हजार से ज्यादा लोगों में कोरोना का संक्रमण, अब तक ग्यारह हजार तीन सौ पचपन से ज्यादा लोगों की हो चुकी मौत। अर्जेंटीना में कोरोना महामारी की वजह से चरमरा गई व्यवस्था, स्वास्थ्य सेवाएं, नए अस्पताल बनाने में जुटी सरकार।
सो, दोस्तों जैसा मैंने कहा कि भाई रिमोट तो आपका अच्छी तरह से काम नहीं करेगा इस app के लिए, jio tv app के लिए, लेकिन आपको एक वायर्ड माउस ले लो या फिर वायरलेस माउस ले लो तो उससे आपका काम बन जाएगा। लेकिन मैं बोल रहा हूँ एक्सपीरियंस मैंने जितना यूज़ किया इस वायर्ड माउस से इस app को यूज़ करने के लिए, मतलब उतना कन्वीनियंट नहीं होता, थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। लेकिन भाई फ्री की चीज़ है, थोड़ा बहुत तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कंक्लूजन वही निकल के आता है कि भाई अगर सच में आपको यूज़ करना है jio T V app Android T V में तो आपको इतना तो करना ही पड़ेगा। लेकिन मेरा मतलब आप मुझसे पूछोगे तो मैं तो फिलहाल यूज़ नहीं करने वाला jio tv app फिलहाल इस टीवी में। और दोस्तों एक और चीज़ मैंने ऑब्जर्व की इस app में कि जब आप स्पेशली लाइव चैनल्स देखते हो तो उस समय आपको जो इंटरनेट कनेक्शन है बाकी ऐप्स के कंपैरिजन में, जब ऑनलाइन कंटेंट्स है उसके कंपैरिजन में यहाँ पे इंटरनेट स्पीड थोड़ा सा अच्छा चाहिए, नहीं तो काफ़ी टाइम बफर होने में लगता है। तो ये दो माइनस पॉइंट लगते हैं मुझे इस app में कि भाई आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ नेविगेशन के साथ करना पड़ेगा, जैसा मैंने बताया कि माउस को लगा के, और दूसरा इंटरनेट स्पीड भी बहुत अच्छा चाहिए। तो यहाँ पे मतलब मैं तो रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन भाई जैसा मैंने कहा कि फ्री का माल है तो थोड़ा बहुत तो एडजस्ट करना पड़ेगा। बाकी ओवरऑल अगर आप इतनी चीज़ को एक्सेप्ट कर सकते हो, इस चीज़ से अगर आप एडजस्ट कर सकते हो, तो ये आपके लिए app बहुत ही मज़ेदार होगा, इंटरेस्टिंग होगा और काफ़ी इंजॉय करोगे। और दोस्तों बाकी आप बताओ कि आपका क्या मानना है इस app के बारे में, आप लोग इंस्टॉल किए हो या नहीं, और कोई भी प्रॉब्लम आई तो मुझे ज़रूर लिखिए कमेंट सेक्शन में, कोशिश करूंगा आपके सारे सवालों का जवाब दिया जाए। इसी के साथ ही साथ अगर ये वीडियो कोई भी ढंग से अगर हेल्पफुल लगा है तो भाई लाइक तो करना भूलना नहीं, इसी के साथ ही शेयर कीजिए, सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, वहाँ पे भी बहुत सारे अपडेट्स डालते रहता हूँ और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे भी मैं आपके रिप्लाई दे दूंगा। तो बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.